पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे देश भर में करोना के केसेस बढ़ रहे हैं, देश के कोने कोने में, हर राज्य में ओक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है, दवाईयों की डिमांड बढ़ रही है, वैक्सिन की डिमांड बढ़ रही है, और जगे जगे कि इनकी कमी महसूस हो रही है। पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में भी ऑक्सीजन की काफी ज्यादा अफरा तफरी मची हुई है। कभी इस hospital में oxygen की कमी हो गय, इस hospital में 2 घंटे की oxygen बच गई. मैंने खुद रात रात भर असपतालों में oxygen का इंतिजाम कराने में गुजारी है, कहीं किसी असपताल में oxygen की कमी से कहीं मौत नहीं हो जानी चाहिए. केंदर सरकार हर राज्ये को oxygen का कोटा तै करती है. देश भर में जितनी भी oxygen बनती है केंदर सरकार तै करती है कि इस रज्जे को इतनी oxygen मिलेगी अब दिल्ली को कितनी oxygen चाहिए दिल्ली सरकार ने अपना एक estimation लगाया जिसके हिसाब से दिल्ली को रोजाना 700 टन oxygen की जरूरत है केंदर सरकार ने हमारा कोटा कल तक 388 टन तै किया हुआ था ये कोटा कल शाम को बढ़ाके 480 टन कर दिया है केंदर सरकार ने इसके लिए हम केंदर सरकार के बहुत बहुत आभारी हैं हालांकि हमें और भी और भी काफी oxygen चाहिए लेकिन केंदर सरकार ने जितना भी बढ़ाया है उसके लिए हम उनका बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं अब केंदर सरकार ये भी तैख करती है कि जो आपके कोटे की oxygen है वो कौन सी company देगी जैसे दिल्ली में तो oxygen बनती नहीं है दिल्ली की सारी oxygen दिल्ली के दूसरे रजों से दिल्ली के बाहर के दूसरे रजों से आती है तो केंदर सरकार तैख करती है कि फलाने रज्जे की ये company आपको इतने किलो oxygen देगी फलाने रज्जी की ये कंपनी आपको इतने किलो अक्सिजन देगी मालो राजस्थान की ये कंपनी आपको इतने किलो देगी हर्याना की ये कंपनी आपको इतनों किलो देगी तो केंद्र सरकार कमपनिया तै करती है कि किस कमपनी से दिल्ली को अपने कोटे की अक्सिजन आएगी अब दूसरी समस्या यहाँ पर आ रही है कि यह जो कमपनिया जिन राज्यों में हैं उन में से कुछ राज्यों की सरकारों ने उन कम्पनियों से जो दिल्ली के कोटे की ऑक्सिजन आनी थी वो भीजनी रोग दी। राज्यों ने कहा कि पहले हम अपने रज्जे में इस्तिमाल करेंगे, दिल्ली का कोटा भी हम इस्तिमाल करेंगे, दिल्ली के जो ट्रक हैं वो जानी नहीं देंगे लेकिन मैं केंद्र सरकार का और दिल्ली हाई कोट का शुक्रियादा करना जाता हूँ पिछले दो-तीन दिन के अंदर उन्होंने हमारी बहुत मदद की है जिसकी वज़े से अब ऑक्सिजन दिल्ली पहुँचने लगी है जो जो दिक्कते आ रही थी हम लगातार पिछले दो दिन से एक-एक मिनिट टू मिनिट मैं खुद मनीश जी मैं हमारे सारे ऑफिसर्ज केंद्र सरकार के लगातार संपर्क में थे पर सो रात को मुझे याद है जब जी टी बी हॉस्पिटल में वहां का ट्रक एक पडोसी राज्य से चलना था पर वो चला नहीं जी टी बी ऑक्सीजन में आनी थी ऑक्सीजन तो एक केंद्री मंत्री को हमने फोन किया और उन्होंने तुरंत वहां पे बात करके उस ट्रक को वहां से चुड़वाया हम लगातार संपर्क में हैं एक एक ट्रक को अस्पताल पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं हम सब लोग 24 घंटे काम कर रहे हैं सो इनी हैं हाई कोट और केंद्र सरकार से जो मदद हमें मिली है उसके लिए तहे दिल से हम उनका शुक्रियादा करना चाते हैं जो कोटा हमारा बढ़ाया गया है अभी ऑक्सीजन का उसमें उडिसा से काफी ऑक्सीजन आनी है तो बढ़े हुए कोटे की ऑक्सीजन को भी दिल्ली पहुँचने में कुछ दिन लग जाएंगे हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर हो सके तो हवाई जाज के जरीए उडिसा के से ऑक्सीजन लाई जा सके जब हमने लॉक्डाउन लगाया था मैंने आपको बोला था कि ये छे दिन का जो लॉक्डाउन है ये छे दिन हम आराम नहीं करने वाले हम 24 घंटे काम करेंगे इन 6 दिनों को हम इस्तेमाल करेंगे दिली के हेल्थ इंफरसेक्चर को और सुद्रड करने के लिए इन 6 दिनों में दिली में जो ऑक्सीजन की कमी है उसको ठीक करने के लिए दिली में जो बेड की कमी है उसको ठीक करने के लिए और हम 24 घंटे लगे हुए हैं दिल्ली के हेल्थ इंफरसेक्चर को और इंप्रूव करने के लिए इस लॉक्डाउन के 6 दिन जो हमें मिले हैं इन 6 दिनों में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं एक और बात यह बहुत बड़ी आपदा है इस आपदा में अगर हम सारे लोग हर्याना, पंजाब, तमिनाडू, गुजरात, पश्चिम, बंगाल इसमें बट गए तो भारत नहीं बचेगा इस वक्ट हमें एक दूसरे की मदद करनी है हमें भारतिय बनना है हमें इंसान बनना है डेश के लोग आज सभी News Channel पर देख रहे हैं कि दिल्ली में आने वाला ट्रक किसी और राज्जे ने रोख दिया मध्यपर्देश में जाने वाला ट्रक भलाने राज्जे ने रोख दिया ये तो ठीक नहीं है लोग ये नहीं चाहते देश के लोग आज ये देखना चाते हैं कि दिल्ली ने किसी दूसरे राज्य की मदद कैसे करी उत्तर परदेश ने किसी राज्य की कैसे मदद की हम एक साथ मिलके आपदा से लड़ना है हमें तब ही भारत बजेगा अभी तो समय ये है कि उत्तर परदेश वाला दिल्ली की मदद करें दिल्ली वाला हर्याना की मदद करें हर्याना वाला बिहार की मदद करें बिहार वाला गुजरात की मदद करें हम सारे लोग अगर एक दूसरी की मदद करेंगे तब भी तो भारत बचेगा और अगर इतनी मुश्किल घड़ी में भी हम सारे एक दूसरे से लड़ने लग गए तो अगर भारत राज्यों में बढ़ गया इस समय तो फिर भारत को कौन बचाएगा मेरी सारी नागरिकों से अपील है सारी सरकारों से अपील है कि आईए मिलके एक होके लड़ते हैं अगर हम मिलके लड़े एक मुठी बनेगी हमारे सारे संसाधन मिलके एक साथ इस्तेमाल होंगे हमारी ताकत बढ़ेगी हमारी शक्ती बढ़ेगी और अगर हम बढ़ गए तो फिर कोई हमें नहीं बचा पाएगा मैं सभी राज्य सरकारों से कहना चाता हूँ कि दिल्ली का मुख्यमंत्री होने के नाते मेरे से जो बन पड़ेगा मेरे हाथ में जो होगा आप मुझसे मांगिये मैं दूँगा पूरे देश की मदद करेंगे अगर दिल्ली में हमारे पास ऑक्सीजन जरूरत से ज़्यादा होगी तो हम दूसरे राज्यों को ऑक्सीजन देंगे अगर हमारे पास किसी दवाई की ज़्यादा मात्रा होगी तो वो भी हम दूसरे राज्ये के साथ बाटेंगे और जब दिल्ली में करोना कम होगा और किसी दूसरे राज्य में डॉक्टर्स की जरूरत हुई हमाँ डॉक्टर्स भी भीजेंगे हम सभी भारतवासी हैं हम अपने देशवासीयों की मदद करेंगे सभी राज्यों की मदद करेंगे क्योंकि ये बिमारी कोई बॉडर देखके नहीं फैलती मैं उमीद करता हूँ कि इसी भावना के साथ हम सभी मिलके एक साथ सारी सरकारें केंद्र सरकार सारी रज्य सरकारें हम मिलके काम करेंगे एक भारत बनके काम करेंगे करोना को हराने के लिए हमें पूरी दुनिया के सामने दिखा देना है कि विश्व में सबसे जादा COVID cases भारत में होने के बावजूद कैसे भारत के लोगों ने, यहां की सरकारों ने मिलके कैसे इस आपदा से लड़ाई की कैसे हमने सारा प्रबंदन किया भारत के लोग दुनिया को दिखा देंगे कि कैसे एक साथ मिलके इस खतरनाक बिमारी को हमने हराया जैहन